प्रश्न दो, निम्नलिखित का गुणनखंड निकालें। प्रश्न दो का पांचवा, पैंतीस माइनस दो बी माइनस बी स्क्वायर। तो प्रश्न क्या है, पैंतीस माइनस दो बी माइनस बी स्क्वायर। तो इसको गुणनखंड करना है। तो मध्य पद क्या है यहाँ पे, दो बी है, यानी माइनस दो बी है, तो इसको सिर्फ माइनस दो हम यहाँ पे लेके चलेंगे, ठीक है। तो मध्य पद को, मध्य पद कितना है, माइनस दो बी है, यानी माइनस दो लाना है घटा करके हमें, और गुना करके लाना है पैंतीस बी स्क्वायर, यानी माइनस पैंतीस बी स्क्वायर। तो यहाँ पे गुना करके कितना लाना है, देखिए गुना करके लाना है माइनस पैंतीस बी स्क्वायर। ये दोनों गुना करके कितना आ रहा है, पैंतीस गुना माइनस बी स्क्वायर, क्या आ रहा है, माइनस पैंतीस बी स्क्वायर, और जोड़ करके या घटा करके लाना है माइनस दो बी, ठीक है, माइनस दो बी। तो बी स्क्वायर और बी को ये तो बाद में समझ लेंगे, सिर्फ यहाँ पे हम लेके चलते हैं पैंतीस और दो, क्या लेके चलते हैं, पैंतीस और दो। तो देखिए गुना करके कितना लाना है, पैंतीस लाना है, और जोड़ करके या घटा करके दो लाना है, ठीक है। देखिए पैंतीस बी स्क्वायर हो रहा है गुना करके, ये दोनों को गुना करेंगे कितना हो रहा है, माइनस पैंतीस बी स्क्वायर हो रहा है, ठीक है। तो सिर्फ हम पैंतीस लेके चलेंगे यहाँ पे समझने के लिए, और माइनस दो आना चाहिए जोड़ करके या घटा करके, तो सिर्फ हम दो लेके चलेंगे। तो देखिए सात पचे पैंतीस होता है, सात में पाँच गुना करने पे क्या आता है पैंतीस, और सात में अगर पाँच को घटा दें तो दो आ जाएगा, ठीक है। तो मध्य पद को, यानी मध्य पद क्या है, दो है, माइनस दो है, तो माइनस दो को इस तरह से तोड़ेंगे कि कितना आ जाए, यानी माइनस दो को इस तरह से तोड़ेंगे घटा करके इतना आए, तो सात और पाँच लिखेंगे क्योंकि सात में से पाँच घट के क्या आता है दो, और गुना करके भी देखिए पैंतीस आ रहा है, जो कि चाहिए हमें पैंतीस, ये दोनों को गुना करके आ रहा है पैंतीस, ठीक है। सिर्फ संख्या हम लेके चल रहे हैं, बी स्क्वायर तो बाद में हो जाएगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे पैंतीस पाँच बी फिर लिखेंगे सात बी माइनस बी स्क्वायर, इस तरह लिख लेंगे। अब देखिए कौन प्लस में होगा कौन माइनस में होगा, ये कैसे पता करेंगे? तो दो माइनस में है यानी बड़ा वाला संख्या माइनस में होगा, तो पाँच से बड़ा है सात, यानी सात माइनस में होगा और पाँच प्लस में होगा, क्योंकि पाँच छोटा है सात से। तो देखिए पाँच में से सात घटाएंगे यानी छोटा संख्या में से बड़ा संख्या को घटाएंगे तो क्या आएगा, माइनस में, यानी माइनस दो आएगा पाँच में से सात को घटाने पे, तो पाँच माइनस सात कितना होगा, माइनस दो, ठीक है, यानी प्लस पाँच बी माइनस सात बी क्या हो जाएगा, माइनस दो बी, दोनों के साथ बी भी लिख देना है। अब देखिए गुना करने में कितना आ रहा है, तो सात पचे पैंतीस और बी गुना बी यानी बी स्क्वायर और प्लस माइनस माइनस यानी माइनस पैंतीस बी स्क्वायर आ रहा है ये दोनों को गुना करके, जो कि हमें चाहिए, कितना चाहिए, तो माइनस पैंतीस बी स्क्वायर चाहिए, ये दोनों को गुना करके क्या आ रहा है, माइनस पैंतीस बी स्क्वायर, तो इस तरह लिख लेंगे। तो मध्य पद को इस तरह से तोड़ करके लिख देना है। अब यहाँ पे देखिए पैंतीस प्लस पाँच बी में ये दोनों में क्या कॉमन निकल रहा है, यानी दोनों का गुणनखंड कौन है, तो पाँच है। देखिए दोनों में दोनों का सार्व गुणनखंड क्या है, पाँच है, तो पाँच को कॉमन ले लेंगे क्योंकि पाँच से पैंतीस सात बार में कट जाता है, तो पाँच सात पैंतीस, तो सात लिख देंगे, प्लस पाँच कॉमन ले लिए हैं तो बी यहाँ पे बच जाएगा, यानी सात प्लस बी हो गया। ये दोनों में से कॉमन लेने पे अब ये अब ये दोनों में से कॉमन लेंगे तो देखिए ये दोनों में बी इसमें भी है और बी यहाँ भी है, ठीक है, तो बी को कॉमन लेंगे यानी माइनस बी को, यहाँ पे क्या है माइनस है, तो माइनस बी को कॉमन ले लेते हैं, तो क्या बच जाएगा, माइनस बी को कॉमन ले लिए तो सात बचेगा। देखिए माइनस बी को कॉमन ले लिए तो सात बचा, तो सात को यहाँ पे लिख देंगे, और यहाँ पे चिन्ह कौन सा आएगा, तो माइनस है, यहाँ पे माइनस है, तो माइनस माइनस क्या होता है प्लस, तो यहाँ पे प्लस देंगे। अब बी स्क्वायर में से बी कॉमन हो गया तो यहाँ पे बी लिख देंगे, तो सात प्लस बी पाँच के साथ गुना हो रहा है और सात प्लस बी माइनस बी के साथ गुना हो रहा है, तो सात प्लस बी को कॉमन ले लेंगे, सात प्लस बी को कॉमन ले लेंगे क्योंकि सात प्लस बी पाँच के साथ भी गुना हो रहा है और सात प्लस बी माइनस बी के साथ भी गुना हो रहा है, तो सात प्लस बी को कॉमन ले लिए तो क्या बच गया पाँच, और यहाँ पे क्या बच गया माइनस बी, यानी इसका उत्तर हो गया सात प्लस बी गुना पाँच माइनस बी।
तो पाँच माइनस बी को इधर लिख दें, चाहे सात माइनस बी को इधर लिख दें, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये भी उत्तर सही है, बस सात प्लस बी ये दोनों गुना में है, तो पाँच माइनस बी को आप इधर भी लिख सकते हैं और सात माइनस बी को बाद में भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसका उत्तर क्या आ गया, सात प्लस बी गुना पाँच माइनस बी, या इसका उत्तर पाँच माइनस बी गुना सात प्लस बी भी हम लिख सकते हैं, यानी इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पाँच माइनस बी गुना सात प्लस बी। देखिए बस पाँच माइनस बी को पहले लिख दिए हैं और सात प्लस बी को बाद में, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, दोनों गुना में है, तो किसी को भी पहले या बाद में लिखें, बात बराबर ही है। तो इसका उत्तर हो गया पाँच माइनस बी गुना सात प्लस बी या सात प्लस बी गुना पाँच माइनस बी। प्रश्न छः, तो प्रश्न छः में है छियानवे माइनस चार बी, छियानवे माइनस चार बी माइनस बी स्क्वायर। तो प्रश्न क्या है, छियानवे माइनस चार बी माइनस बी स्क्वायर। तो देखिए गुना करके कितना लाना है, छियानवे लाना है और जोड़ करके या घटा करके लाना है चार। देखिए गुना करके कितना लाना है, छियानवे बी स्क्वायर यानी माइनस में है तो माइनस छियानवे बी स्क्वायर लाना है और जोड़ करके या घटा करके लाना है माइनस चार, ठीक है। तो इस तरह इसको समझेंगे हम, यानी इसको सीधा सीधी समझ लेंगे कि गुना करके छियानवे लाना है। देखिए ये दोनों में संख्या सिर्फ छियानवे है, ठीक है, गुना करने पे छियानवे यानी माइनस छियानवे बी स्क्वायर आ रहा है, तो इसको हम सम, समझ लेंगे सिर्फ छियानवे और यहाँ पे चार है, ठीक है, संख्या में सिर्फ चार है, यानी गुना करके छियानवे लाना है और जोड़ करके या घटा करके कितना लाना है, चार लाना है। तो कैसे करेंगे इसको, तो छियानवे का छियानवे का हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो देखिए अड़तालीस दूना छियानवे, चौबीस दूना अड़तालीस, बारह दूना चौबीस, दो छक बारह और दो तिया छः, इस तरह से इसका गुणनखंड कर लेंगे। अब इसका गुणनखंड में देखिए तीन दूना छः, छः दूना बारह, ये तीनों को गुना करने पे कितना आ रहा है, बारह। देखिए तीन दूना छः, छः दूना बारह, और ये तीनों को गुना करने पे दो दूना चार दूना आठ, यानी बारह गुना आठ क्या होता है, छियानवे। ठीक है, देखिए तीन दूना छः, छः दूना बारह, और इधर से गुना करेंगे तीनों को तो दो दूना चार, चार दूना आठ, यानी बारह अठी छियानवे। कितना आ रहा है, बारह अठी छियानवे, और बारह में से अगर आठ को घटा दें तो चार आ रहा है, तो वही हमें चाहिए। गुना करके छियानवे लाना था और जोड़ करके या घटा करके चार लाना था, तो देखिए मिल चुका है बारह अठी छियानवे, और बारह में से आठ घटाएंगे तो चार आएगा। तो इसको हम लिख लेंगे यहाँ पे छियानवे, तो बारह अठी छियानवे होता है, तो यहाँ पे आठ लिख देंगे और यहाँ पे बारह लिख देंगे और माइनस बी स्क्वायर हम लिख देते हैं यहाँ पे। ठीक है, तो देखिए बी है साथ में, तो दोनों में बी लिख देंगे, यानी यहाँ भी बी और यहाँ भी बी। अब कौन प्लस में होगा कौन माइनस में होगा, तो देखिए यहाँ पे माइनस चार है, यानी बड़ा वाला संख्या माइनस में होगा, तो आठ से बड़ा है बारह, बारह माइनस में होगा और ये प्लस में होगा। तभी देखिए आठ में से बारह घटाएंगे तो माइनस चार आएगा, यानी छोटा संख्या में से बड़ा संख्या को घटाने पे क्या आएगा, माइनस चार, यानी आठ में से माइनस बारह, यानी आठ में से बारह को घटाएंगे तो माइनस चार आएगा, यानी प्लस आठ बी माइनस बारह बी क्या हो जाएगा, माइनस चार बी, और गुना करेंगे तो बारह आठ छियानवे और बी गुना बी, बी स्क्वायर और प्लस माइनस माइनस, यानी माइनस छियानवे बी स्क्वायर आ रहा है गुना करके। ये दोनों को गुना करके क्या आ रहा है, माइनस छियानवे बी स्क्वायर, जो कि यहाँ पे आना चाहिए। देखिए छियानवे बी स्क्वायर माइनस में, यानी माइनस छियानवे बी स्क्वायर गुना करके भी आ रहा है और घटा करके आ रहा है माइनस चार बी। तो इस तरह हम लिख देंगे, यानी मध्य पद को इस तरह से तोड़ लेंगे। अब छियानवे प्लस आठ बी में देखिए छियानवे प्लस आठ बी में आठ यानी बारह आठ छियानवे होता है, ठीक है, आठ आठ से बारह बार में कट जाता है, तो आठ को कॉमन ले लेंगे क्योंकि आठ दोनों जगह है, इसमें भी है, आठ गुना बारह छियानवे होता है और आठ यहाँ भी है, तो आठ कॉमन लेंगे तो यहाँ पे बारह बचेगा, बारह आठ छियानवे प्लस आठ कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे बी लिख लेंगे। अब इन दोनों में देखिए बी बारह के साथ भी गुना हो रहा है और यहाँ पे बी स्क्वायर है तो बी कॉमन ले लेंगे, और यहाँ पे माइनस है तो माइनस बी कॉमन लेंगे तो क्या बच जाएगा, यहाँ पे माइनस बी कॉमन ले लिए तो बारह बचेगा, तो बारह लिख लेंगे। और अब यहाँ पे चिन्ह कौन सा देंगे तो माइनस माइनस, देखिए माइनस है यहाँ पे, यहाँ पे माइनस है तो माइनस माइनस क्या होगा प्लस, और बी कॉमन लिए है, यहाँ पे बी का घात दो है तो बी लिख लेंगे।
अब बारह प्लस बी आठ के साथ गुना हो रहा है और बारह प्लस बी माइनस बी के साथ गुना हो रहा है, ठीक है। तो बारह प्लस बी को कॉमन ले लेते हैं, बारह प्लस बी को कॉमन ले लेते हैं तो क्या बच जाएगा, आठ, और यहाँ पे बचेगा माइनस बी। तो इसका उत्तर क्या हो गया, बारह प्लस बी गुना आठ माइनस बी, बारह प्लस बी गुना आठ माइनस बी, या आठ माइनस बी गुना बारह प्लस बी। तो आठ माइनस बी को पहले लिख दें और बारह प्लस बी को बाद में भी लिख दें, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो इसका उत्तर हो गया, यानी इसका गुणनखंड हो गया बारह प्लस बी गुना आठ माइनस बी। तो इस तरह से इसको हल करेंगे।